Hello friends, welcome to my channel attractive loops. Friends, जैसा कि आप जानते हैं, मैं अपने चैनल पर इससे पहले दो shrug के वीडियोस अपलोड कर चुकी हूँ, एक स्मॉल साइज़ और एक लार्ज साइज़। एल साइज़ की वीडियो में मैंने ये shrug मेजरमेंट के लिए दिखाया था, तो एक व्यूअर का मेरे पास कमेंट आया कि मैम आप ये वाला cardigan भी बताएं कि आपने कैसे बनाया है। तो आज मैं आपको ये बताने वाली हूँ और इसको देखने के बाद में आपके काम करने का अंदाज़ भी चेंज होने वाला है, तो वीडियो स्किप नहीं कीजिएगा। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं एक बहुत ही ज़रूरी बात आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। मेरे चैनल पर एक लॉन्ग ड्रेस की वीडियो मैंने डाली थी जिसमें मैंने उसके पैटर्न आपके साथ शेयर किए थे, लेकिन कई कमेंट मेरे पास आए कि मैं वो पूरी ड्रेस आपको बनाकर दिखाऊँ। तो अगर आप भी चाहते हैं कि मैं वो ड्रेस पूरी बनाकर आपको दिखाऊँ तो आप लोग मेरे पास कमेंट कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। जितने ज़्यादा कमेंट और लाइक मेरी वीडियो पर आएंगे उसी हिसाब से मैं डिसाइड करूँगी कि मैं वो वीडियो दोबारा बनाऊँगी आप लोगों के लिए और पूरी डिटेल में उसकी आपके साथ शेयर करूँगी कि वो ड्रेस किस तरीके से बनाई हुई है। तो अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट करें और मुझे ज़रूर बताएँ। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके का लुक इस shrug का आता है पहनने के बाद। आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत और स्टाइलिश ये लगता है। जो पैटर्न crochet से मैंने इसमें बनाया है वो मैं आपको बनाकर बताने वाली हूँ कि वो मैंने कैसे बनाया है और वो बहुत ही खूबसूरत पैटर्न है। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये वो shrug है जो मुझसे मेरे एक सब्सक्राइबर ने कमेंट करके कहा था कि मैं ये वाला shrug भी उनको दिखाऊं कि ये मैंने कैसे बनाया हुआ है। तो ये जो shrug आप देख रहे हैं, ये पीस बाजू का और बैक का, फ्रंट का, ये आप देखिए, ये मैंने बनाया नहीं है, ये रेडीमेड पीस है और यही वो टिप है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। इस तरह के पीस विंटर्स में बाज़ार में मिल जाते हैं, बाज़ार जो लगते हैं उस तरह के बाज़ार में इस तरह के पीस मिलते हैं। और मैं आपसे ये कहना चाहूँगी कि अगर आपको ये पीस कहीं आपने देखे हों बिकते हुए या आपको आने आने वाले टाइम में दिखाई दे तो आप ये पीस ज़रूर ख़रीदिएगा। ये बहुत ही ज़्यादा काम के होते हैं। लेडीज़ इन पीस को लेती नहीं हैं, वो ये सोचती हैं कि हम इनका क्या करेंगे, लेकिन एक्सपेरिमेंट हर चीज़ के साथ करना चाहिए और मैंने भी यही एक्सपेरिमेंट किया। तो फ्रेंड्स, ये जो बॉर्डर का ये crochet का पैटर्न है, ये मैं अभी आपको बनाकर बताऊंगी ये मैंने कैसे बनाया है। देखिए कितना खूबसूरत पैटर्न है ये।
और फ्रेंड्स, अगर इस तरह का पीस आपको बाज़ार में नहीं मिलता है तो आप इसे आसानी से बना सकते हैं। मैंने जो एल साइज़ की वीडियो अपने चैनल पर डाली हुई है उसको आप देखिएगा, उसमें इसकी फुल मेकिंग डिटेल मैंने बताई हुई है।
सबसे पहले इसकी मैंने कटिंग की थी, ये डेढ़ मीटर का पीस था, इसमें से मैंने बाजू, फ्रंट और बैक निकाल लिए थे। उसके बाद में मैंने उसको स्टिच कर लिया था, इंटरलॉक कराया था सबसे पहले, उसके बाद स्टिच किया था। और उसके बाद में जो बाकी का जो मेरा पीस बचा था एक साइड से, वो पूरा पीस मैंने उधेड़ दिया था, उसमें से ऊन निकाल ली थी और उसी ऊन का मैंने इसके दामन का जो बॉर्डर है वो और इसके फ्रंट का जो बॉर्डर है वो मैंने बनाया था। तो ठीक है फ्रेंड्स, आप एक बार ये टिप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको इस तरह का पीस कहीं मिले तो आप इसे ज़रूर ख़रीदेगा और cardigan, कुर्ती, shrug जो भी आप बनाना चाहें इसमें से बना सकते हैं। ये देखिए, ये बॉर्डर भी इसमें था एक साइड में और ये जो फ्रिल आप देख रहे हैं ये मैंने इस पर बनाई थी crochet से। ये ज़्यादा खूबसूरत लगती है बाजू पहनने के बाद। तो फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स, एक cardigan और मैंने बनाया था इसी टेक्निक से, उसमें भी मैंने इसी तरह का रेडीमेड पीस लगाया था और उसमें दामन में और गले पर मैंने बहुत अच्छा काम किया था। बहुत इससे कई गुना खूबसूरत वो cardigan है, लेकिन मैं इस वीडियो में आपको वो नहीं दिखाऊंगी क्योंकि जो एल साइज़ की shrug वाला वीडियो मैंने डाला था वो वीडियो मेरा बिल्कुल मतलब ये लगा लीजिए कॉपी ही हो गया था एक चैनल पर मुझसे, मतलब काफ़ी अच्छा बड़ा चैनल है वो, उन्होंने बिल्कुल सेम मेरे ही तरीके से shrug बनाकर अपने चैनल पर मेरे बनाने के एक डेढ़ महीने बाद अपने चैनल पर भी उसी तरह का shrug बनाया और बहुत ही अच्छे उनको कमेंट मिले। लेडीज़ को ये shrug बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। मार्केट में ये shrug रेडीमेड मिलते हैं, लेकिन यूट्यूब पर पहली बार मैंने इसको बनाने का तरीका दिखाया और वो भी कॉपी हो गया, तो मुझे अच्छा भी नहीं लगा। लेकिन मुझे ये देखकर बहुत खुशी हुई कि मेरे काम को मतलब लोग अपना रहे हैं, मेरे आसपास के लोग ही नहीं बल्कि यूट्यूब पर भी जो मुझसे बड़े आर्टिस्ट हैं वो भी मेरे काम से इंस्पायर होकर अपने चैनल पर मेरे जैसी वीडियो डाल रही हैं। तो ये मेरे लिए एक बहुत ही बड़ी खुशी की बात मुझे लगी। तो इसलिए फ्रेंड्स मैं वो वाला cardigan अभी आपको नहीं दिखाऊंगी। अगर मैं अभी आपको वो दिखा दूंगी तो हो सकता है वो भी मेरा cardigan कॉपी कर लिया जाए और मुझे ये बात बिल्कुल नहीं अच्छी लगेगी। तो फ्रेंड्स जैसे कि आपने देखा ये मैंने कट कट करके स्टिच कराया है और उसके बाद में मैंने इसमें किनारे भी लगाई है ताकि इसको और ज़्यादा मजबूती मिले और ये कहीं से भी निकले नहीं। जब हमारा पीस रेडी हो गया तो उसके बाद में फिर ये दामन का बॉर्डर और ये फ्रंट कॉलर का बॉर्डर मैंने इसके ऊपर सिलाई से ही, मशीन की सिलाई से ऊपर से अलग से लगाया था। तो फ्रेंड्स आइए मैं आपको बताती हूँ कि ये वाला जो दामन का डिज़ाइन है ये crochet से मैंने कैसे बनाया है, कितनी चेन्स इसके लिए लेनी है, सारी डिटेल मैं आपको इसके पैटर्न की बताऊँगी। आपको अगर ये वाला पैटर्न पसंद आए तो आप ये वाला बना लीजिएगा अपने shrug में, और अगर दूसरा वाला पैटर्न पसंद आए जो एल साइज़ का वीडियो है, अगर आपको वो shrug पसंद आता है तो आप वो shrug भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर मेरे काम करने का तरीका आपको पसंद आया है तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि आने वाले टाइम में इसी तरह की नई नई टिप्स और ट्रिक्स मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और फ्रेंड्स कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये shrug आपको कैसा लगा है और आने वाले टाइम में आप मेरे चैनल पर और मुझे क्या बनाते हुए देखना चाहते हैं। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स ये वो ऊन है जो मैं इसका पैटर्न बनाने के लिए यूज़ करने वाली हूँ। ये वही दस रुपये वाला बॉल है जो मैंने आपको अपनी कलेक्शन वाली वीडियो में दिखाया था। तो ये ऊन मुझे बहुत अच्छी लगती है, ये कॉटन में होती है और ये बारीक ही है, ज़्यादा मोटी नहीं है। चौदह नंबर का मैं इसके लिए crochet लेने वाली हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स बहुत ही इकसार और बहुत ही अच्छी ऊन होती है ये। सबसे पहले हम अपनी ऊन पर crochet से एक बल लगाएंगे इस तरह से, और अब हम इसमें अपनी चेन बनाना स्टार्ट करेंगे ऐसे। इसको हम एक स्लिप नॉट लगा लेंगे, टाइट कर लेंगे और crochet में जो है ये हमारी पहली चेन बनेगा। यहाँ से हम अपनी चेन बनाना स्टार्ट करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो फ्रेंड्स सेवन के मल्टीपल में हमें ये चेन्स बनानी है, सात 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 इस तरीके से करके बनानी है। तो मैंने ट्वेंटी एट चेन्स यहाँ पर बनाई हैं। अब तीन चेन मैं इसमें एक्स्ट्रा बनाऊंगी जो कि एक डबल crochet की गिनती में आएगा।
अब यार्न ओवर करके अपनी क्रोशिया से चौथी चेन में हम अपना पहला डबल क्रोशिया बनाएंगे। यार्न ओवर करके अगली चेन में दूसरा डबल क्रोशिया बनाएंगे। Friends, single crochet, half double crochet और डबल क्रोशिया तीनों वीडियोस मैं अपने चैनल पर बिगिनर्स के लिए बनाकर डाल चुकी हूँ। अगर आपसे ये नहीं आते हैं तो आप मेरी वीडियोस देखकर बहुत ही आसानी से वो बनाना सीख जाएंगे। बिल्कुल डिटेल में मैंने वो वीडियोस बनाई हुई हैं। तो फ्रेंड्स, चार ये डबल क्रोशिया हमारे हो गए हैं। अब हमने तीन चेन स्किप की हैं और चौथी चेन में हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। यार्न ओवर करेंगे और इसी चेन में हम एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे। फ्रेंड्स, इस चेन में कुल मिलाकर हमें सात डबल क्रोशिया बनाने हैं। एक ही चेन में से सात डबल क्रोशिया हम बनाएंगे। ये देखिए, सात डबल क्रोशिया हमारे बन गए हैं। अब हम तीन चेन स्किप करेंगे, यार्न ओवर करेंगे और चौथी चेन में हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। यार्न ओवर करेंगे और अगली चेन में अगला डबल क्रोशिया बनाएंगे। सात डबल क्रोशिया हमें यहाँ पर सात चेन के ऊपर बनाने हैं। फ्रेंड्स, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं अपने चैनल पर आने वाले टाइम में भी लाती रहूँगी। और आप जैसे कि आप मेरा काम देख ही रहे हैं किस तरह का काम मैं करती हूँ, तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को सपोर्ट कीजिए। ये देखिए, सात डबल क्रोशिया हमारे हो गए हैं। अब हम तीन चेन स्किप करेंगे और चौथी चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। यार्न ओवर करेंगे और इसी चेन में से हम छः डबल क्रोशिया और बनाएंगे। जैसे हमने पहले सात डबल क्रोशिया बनाए थे, इसी तरीके से हम यहाँ पर भी सात डबल क्रोशिया एक ही चेन में से बना लेंगे।
फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ज़रूर क्लिक कीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी।
ये देखिए, सात डबल क्रोशिया हमारे बन गए हैं। अब यार्न ओवर करेंगे और तीन चेन स्किप करके चौथी चेन में हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे।
अगली चेन में अगला डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो जैसे शुरू में हमारे चार डबल क्रोशिया बने हैं, इसी तरीके से ये राउंड ख़त्म होगा तो यहाँ पर भी चार डबल क्रोशिया हमारे आएंगे। एक एक चेन में एक एक डबल क्रोशिया लेकर चार डबल क्रोशिया हमें यहाँ पर बनाने हैं। ये हमारा आखिरी डबल क्रोशिया है और ये राउंड हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। ये देखिए इस तरीके से इसको हमने बनाया है। अब हम अपना दूसरा राउंड शुरू करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम थ्री चेन्स बनाएंगे। अब इस पीस को पलट लेंगे। ये जो थ्री चेन हमने बनाई है ये एक डबल क्रोशिया की गिनती में आएगा। तो अपने दूसरे वाले डबल क्रोशिया के ऊपर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और तीसरे डबल क्रोशिया के ऊपर एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो नीचे वाले राउंड में हमने चार डबल क्रोशिया बनाए हैं। इस राउंड में भी हम स्टार्टिंग में अपने चार डबल क्रोशिया कंप्लीट करेंगे, यार्न ओवर करेंगे। और ये जो शेल हमने पहले राउंड में बनाया था इसमें जो बीच की फोर्थ चेन है इसके ऊपर हम एक शेल और यहाँ पर बनाएंगे, जिसमें हम एक ही चेन में से सात डबल क्रोशिया बना लेंगे।
फ्रेंड्स कमेंट ज़रूर किया करें और जब भी आप कमेंट करें तो थोड़ा डिटेल में किया करें। जैसे कि एक मैम ने कमेंट किया कि शॉल बनाना बताएं, तो मुझे समझ में नहीं आया कि उनको किस तरह की चाहिए, फैंसी चाहिए या सिंपल सोबर चाहिए। लेकिन फिर भी मैंने अपनी तरफ से कोशिश की और वो शॉल बनाई और अपने चैनल पर डाली। तो आप थोड़ा डिटेल में कमेंट किया करें।
ये देखिए फ्रेंड्स सात डबल क्रोशिया हमने बना लिए हैं। अब यार्न ओवर करेंगे और जो हमने सात डबल क्रोशिया बनाए थे नॉर्मल, उनके ऊपर हम फिर से एक एक करके सात डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए इनके ऊपर हमें फिर से डबल क्रोशिया बनाने हैं, शेल के ऊपर शेल बनाना है और लास्ट में फिर से हमें चार डबल क्रोशिया बनाकर अपना ये राउंड कंप्लीट कर लेना है। और इसके बाद एक राउंड और मैं बिल्कुल इसी तरीके से बनाऊंगी, तो तीन राउंड मुझे ऐसे ही बनाने हैं। ये देखिए तीन राउंड मैंने अपने कंप्लीट कर लिए हैं और आप देख सकते हैं कितना क्लीन दिख रहा है ये। शेल के ऊपर शेल बने हुए हैं और डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बने हुए हैं। अब हम अपना फोर्थ राउंड स्टार्ट करेंगे। उसके लिए हम सबसे पहले तीन चेन बनाएंगे। अब इस पीस को पलट लेंगे और फिर से ये जो हमारे डबल क्रोशिया बने हुए हैं इनके ऊपर हम फिर से डबल क्रोशिया ही बनाएंगे। एक डबल क्रोशिया हमारा थ्री चेन्स हो गया और तीन डबल क्रोशिया हमें बनाने हैं। अब हम यहाँ पर शेल नहीं बनाएंगे, बल्कि यहाँ पर हमें तीन चेन बनानी है। तीन चेन हमारी हो गई हैं। अब हम शेल के ऊपर बीच वाले जो हमारा डबल क्रोशिया है, फोर्थ डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर चेन में हम यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे।
अब फिर से तीन चेन बनाएंगे। अब ये जो हमारे सात डबल क्रोशिया हमने बनाए हुए हैं, इनके ऊपर हम फिर से एक एक करके सात डबल क्रोशिया बना लेंगे। फ्रेंड्स, डिस्क्रिप्शन आप एक बार ज़रूर चेक किया करें। डिस्क्रिप्शन चेक करने से ये होता है कि कुछ बातें जो हमें वीडियो में बताने में रह जाती हैं वो हम बाद में डिस्क्रिप्शन में लिख देते हैं, जो आप तक पहुंच जाती हैं। या आप कभी-कभी कोई हमसे सवाल पूछते हैं तो उसका आंसर भी हम डिस्क्रिप्शन में भी डाल देते हैं, ताकि और लोगों तक भी हम आपने जो हमसे सवाल पूछा है उसका जवाब और लोगों को भी मिल जाए। तो इससे हमें एक दूसरे को समझने और समझाने में आसानी रहती है। तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक किया करें। ये देखिए सात डबल क्रोशिया मैंने बना लिए हैं। अब हम फिर से यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे और शेल के बीच वाली चेन में, चौथी चेन में हम यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। अब फिर से तीन चेन बनाएंगे। अब ये जो आखिर के हमारे चार डबल क्रोशिया बने हुए हैं, इनके ऊपर फिर से हम चार डबल क्रोशिया अपने बना लेंगे और ये चौथा राउंड हमारा कंप्लीट हो जाएगा। फ्रेंड्स, I hope कि अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा और अगर आपको मेरी वीडियो और मेरा काम पसंद आता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी मेरी वीडियोस को ज़रूर शेयर कीजिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, चार राउंड हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो गए हैं। अब हम यहाँ पर अपना पांचवा राउंड शुरू करेंगे। उसके लिए सबसे पहले हम तीन चेन बनाएंगे और इस पीस को पलट लेंगे। और अब जो हम बनाएंगे इस राउंड में हमें यहाँ पर डबल क्रोशिया नहीं बनाने हैं, बल्कि हमें यहाँ पर एक हाफ शेल बनाना है, जिसके लिए हम सबसे पहले ही चेन में से जो हमारे थ्री चेन के नीचे वाली चेन है उसमें हम तीन डबल क्रोशिए बनाएंगे एक ही चेन में से। यार्न ओवर करेंगे और ये जो थ्री चेन हमने बनाई हुई है इसके ऊपर हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। यार्न ओवर करेंगे। अब सिंगल क्रोशिया जो हमने बनाया था शेल के ऊपर उस पर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। यार्न ओवर करके अब तीन चेन के ऊपर हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब जो अगला डबल क्रोशिया है हमारा वो बीच में यहाँ पर सात डबल क्रोशिया जो बनाए हैं इसमें बीच वाले चौथे डबल क्रोशिया के ऊपर हम बनाएंगे और इसी चेन में से हम छः डबल क्रोशिया और बनाएंगे। तो यहाँ पर हमारा अब एक शेल क्रिएट हो जाएगा। तो इस राउंड में हमें शेल के ऊपर डबल क्रोशिया बनाने हैं नॉर्मल, और जहाँ हमने नॉर्मल डबल क्रोशिया पिछले राउंड में बनाए हुए हैं उनके ऊपर अब हम यहाँ पर शेल बनाएंगे। ये देखिए शेल हमारा बन गया है। अब हम यार्न ओवर करेंगे और तीन चेन के ऊपर तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे।
एक डबल क्रोशिया सिंगल क्रोशिया के ऊपर बनाएंगे, जो हमने शेल के ऊपर सिंगल क्रोशिया बनाया हुआ है उस पर से। अब तीन डबल क्रोशिया हम तीन चेन के ऊपर बनाएंगे। अब जो ये चार डबल क्रोशिया हैं, इसमें जो हमारा आखिरी वाला डबल क्रोशिया है ये अब हमारे साथ हुए हैं। तो ये जो आखिरी वाला डबल क्रोशिया हमारा है चौथा, इसकी जो थ्री चेन्स की टॉप चेन है इसमें हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और इसी में अभी हम तीन डबल क्रोशिया और बनाएंगे। तो यहाँ पर भी हमारा एक हाफ शेल क्रिएट हो जाएगा और ये राउंड हमारा कंप्लीट हो जाएगा। और इसी तरीके से अब हमें अगले दो राउंड और रिपीट करने हैं। ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से ये राउंड हमारा बना है। और अब इसके ऊपर हमें इसी तरीके से दो राउंड और रिपीट करने हैं। उसके बाद हम जो हमने पहले चैन वाला राउंड बनाया था वो वाला राउंड हम इसके ऊपर बनाएंगे। बहुत ही इजी पैटर्न है ये, जब आप इसको बनाएंगे तो आप खुद ही समझ जाएंगे कितना आसान है ये। तो स्टार्टिंग में हमें इस वाले राउंड में एक हाफ शेल बनाना है। अब हमें डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाने हैं। ये हमारा शेल है, इसके ऊपर हम एक शेल बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से। अब ये जो डबल क्रोशिया हैं साथ इसके ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे और हाफ शेल के ऊपर हाफ शेल बनाएंगे इस तरीके से। ये देखिए तीन राउंड और मैंने अपने कंप्लीट कर लिए हैं। तो कुल मिलाकर मेरे सात राउंड यहाँ बन गए हैं। अब हम यहाँ पर चेन वन करेंगे और इसको पलटेंगे और सबसे पहली चेन में हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और अब हम तीन चेन बनाएंगे। अब डबल क्रोशिया जो हमारे साथ बने हुए हैं इसके ऊपर हम सात डबल क्रोशिया बनाएंगे।
अब तीन चेन बनाएंगे और अपने शेल के ऊपर एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, बीच में चौथे वाले शेल, चौथे वाले डबल क्रोशिया के ऊपर। अब तीन चेन बनाएंगे और अगले सात डबल क्रोशिया के ऊपर हम सात डबल क्रोशिया बना लेंगे। अब तीन चेन बनाएंगे और जो हमारे शेल का आखिरी डबल क्रोशिया है, चौथा डबल क्रोशिया, मतलब तीन चेन के ऊपर वाली चेन में हम यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया बना देंगे और ये राउंड भी हमारा कंप्लीट हो जाएगा। आठ राउंड हमारे यहाँ पर पूरे हो जाएंगे। अब जो नौ नौवां राउंड हम बनाएंगे वो हमारा फर्स्ट राउंड होगा, जहाँ से हमने अपना काम स्टार्ट किया था चेन बनाने के बाद। ठीक है, I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। ये देखिए आठ राउंड का मैंने ये पैटर्न आपको बनाकर बताया है। अब जो नौवां राउंड आपको बनाना है इसके ऊपर, वो सबसे पहला वाला हमारा राउंड होगा जो चेन बनाने के बाद हमने पहला राउंड बनाया था। और इसी तरीके से आप इसकी चौड़ाई को ऊपर की ओर बढ़ाएंगे और सेवन की सेवन स्टिचेस की मल्टीप्लाई करके आप इसकी लंबाई को भी बढ़ाएंगे, जितना भी लंबा आपको कोई पीस बनाना है उसी हिसाब से। ये जो मेरा shrug है इसका जो बॉर्डर है इसकी लंबाई चालीस इंच है, तो चालीस इंच लंबी चेन सात सात के मल्टीप्लाई में करके मैंने बनाई थी और ये बॉर्डर मैंने क्रिएट किया था। ठीक है, तो आप भी इसी तरीके से बनाइएगा, बहुत ही आसान है ये लंबाई बढ़ाने में भी और चौड़ाई बढ़ाने में भी। अब जो इसके ऊपर राउंड हमारा होगा वो इस तरीके से आएगा। ये देखिए डबल क्रोशिया के ऊपर शेल और शेल के ऊपर डबल क्रोशिया हमें रिपीट करने हैं और इसी तरीके से इसे बनाना है।
फ्रेंड्स, I hope आपको ये पैटर्न पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। बाय।